Hello students, last example discuss करेंगे, एग्जाम्पल नंबर 8। देखो क्या कह रहा था, Cartesian product A multiply A has 9 elements है उनके पास, ठीक है, अमंग विच आर फाउंड, उनमें से ही दो यहाँ पे दे रखे हैं। Find the set A and the remaining elements of A multiply A. सबसे पहले तो सेट ए निकालो। अब आप थोड़ा दिमाग लगाना, मुझे सेट ए की वैल्यू निकालनी है, है ना। एक सेकंड को, मुझे क्या गिवन है, ए मल्टीप्लाई ए गिवन है, 9 एलिमेंट्स है इसमें, 9 मतलब 9 पेयर्स हो गए। और ये कब पॉसिबल है, जब number of elements in A 3 हो and number of elements in A again 3 हो, तभी तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करके 3 3 से 9 बनेंगे आपके पास ग्रुप ऑफ पेयर्स, ठीक है। अब आते हैं सेट ए पर। सेट ए बनाना है आपको। सेट ए में क्या क्या एलिमेंट्स होंगे, देखो माइनस वन आ गया, ठीक है। अगली वैल्यू मैंने बताई थी, इसका फर्स्ट उठाना है, फिर इसका भी फर्स्ट उठाना है, एक जीरो आ गया। सर आपने तो 3 एलिमेंट बोले, हमारे पास तो 2 ही है, तीसरा और बाकी। अब आप थोड़ा दिमाग लगाओ, दूसरा वाला जो ए है वो भी जो है इसी का डिट्टो है। दूसरे वाले ए के लिए अपन पीछे वाले एलिमेंट्स इतने, पीछे वाले में क्या है, 0 और 1, एक 1 तो आया पॉजिटिव का, वो 1 भी इसमें काउंट होगा। क्यों? क्योंकि ये ए और दूसरा वाला ए दोनों के दोनों क्या है, सेम है। ए के अंदर नंबर ऑफ एलिमेंट्स हो गए, ये 3 ये हो गए। अब आपको करना क्या है, ए मल्टीप्लाई ए करना है, यानी कि आपको माइनस वन, जीरो और 1 को मल्टीप्लाई करना है माइनस वन, जीरो और 1 से। कैसे करते हैं, इस माइनस वन से माइनस वन को करेंगे, फिर माइनस वन से जीरो को करेंगे, बट वो यहाँ पे यूज हो चुका है तो मैं वो ही नहीं लूंगा। फिर माइनस वन को 1 से करेंगे, अब आ जाओ 0 पर, फिर 0 को माइनस वन से करेंगे, फिर 0 को 0 से करेंगे, फिर 0 को 1 से करेंगे, ये भी यूज हो चुका है, ये भी नहीं लूंगा। लास्ट वन, वन माइनस वन से करेंगे, 1 को 0 से करेंगे, 1 को 1 से करेंगे। बताओ समझ में आया क्या? हाँ सर आ गया। ये हो गया कंप्लीट आपके पास remaining elements of A multiply. देखो ये 3, 3 6 7 और 8 9 हो गए टोटल। एग्जाम्पल 8 तक कंप्लीट हो गए। अब सीधे आपको सीधे एक्सरसाइज मिलेगी।